अब क्लास एट के biology में अगर हम बात करते हैं, एक टर्म है वो है इक्जो ऑस्मोसिस। मतलब कहेंगे इक्जो मतलब एग्जिट मतलब बाहर। तो हम कहेंगे कि यह जो वाटर मॉलिक्यूल का जो डिफ्यूजेबल जो होंगे वो कहाँ होंगे, तो सेल के आउटसाइड होंगे। मीन्स that कहेंगे higher concentration inside the cell, means that यह सेल है तो सेल का जो है सो इनसाइड the cell यहाँ पे कंसंट्रेशन लेवल हाई होंगे, जबकि हमारा आउटसाइड लेवल में जो होंगे वह हमारे सॉल्यूट मटेरियल्स का, डिफ्यूजेबल मैटर्स का, वाटर्स का, उसके कंसंट्रेशन लेवल लो होंगे। तो एक्सो ऑस्मोसिस में क्या होंगे, तो हमारे सेल के इनसाइड, सेल के इनसाइड जो होंगे हायर कंसंट्रेशन लेवल होंगे, जबकि अगर हम बात करेंगे सेल के आउटसाइड तो वहाँ पे क्या होंगे, तो हमारा लोअर कंसंट्रेशन लेवल होंगे। अगर हम बात करते हैं कुछ की पॉइंट सम टर्म्स का, हेमोलिसिस के बारे में, हेमो मतलब हेम ग्रुप मतलब हेमोग्लोबिन, और लिसिस का मतलब टू बी ब्रेक डाउन, मतलब कहेंगे कि हेमोलिसिस जो एक ऐसा प्रोसेस है जो किसके मतलब इन्वॉल्व, किसके लिए, ए, मतलब इन्वॉल्व होते हैं, तो यह रेड ब्लड सेल्स को ब्रेक डाउन करने का काम करते हैं। किसके लिए, तो हेमोग्लोबिन को रिलीज कराने के लिए। कहाँ से, तो ब्लड से। मीन्स that blood में जो है सो दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक प्रेजेंट हमारा हेमोग्लोबिन्स होते हैं और एक हमारा आयरन्स प्रेजेंट होते हैं। और यही आयरन और हेमोग्लोबिन जो प्रेजेंट होने के कारण ब्लड का कलर जो होते हैं वो रेडिश इन कलर होते हैं। और हम कहेंगे यही हेमोलिसिस प्रोसेस जो क्या काम करते हैं, तो haem group means that blood से हेम ग्रुप को रिलीज आउट, रिमूव्ड आउट कराने का काम करते हैं। अब बात करेंगे तो यहाँ पे जो है यह डिफ्यूजेबल इनटू द सेल. अब कुछ प्रोसेस यहाँ पे आते हैं हमारे किसके लिए, तो O2 और CO2 को क्या कराने के लिए, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अमीबा के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस डिफ्यूजन प्रोसेस को परफॉर्म कराने के लिए। तो हम कहेंगे कि more O2 in water, water में जो होते हैं, वाटर का जो है यहाँ पे फार्मूला एच टू ओ, तो यहाँ पे क्या होंगे कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो होंगे वो वाटर में क्या हो जाएंगे, मोर हैं, तो डिफ्यूजेबल मतलब डिफ्यूजन प्रोसेस को यहाँ पे परफॉर्म करेंगे किसमें, अमीबा सेल के अंदर। तो हम कहेंगे कि अमीबा सेल है, यहाँ पे क्या है, लेस ओ टू है, हमारा सेल के अंदर क्या है, ओ टू लेवल लो है, जबकि वाटर में हमारा ओ टू का कंसंट्रेशन लेवल हाई है। तो ये इस ओ टू का जो यूज किया जा रहा है वो किसके फॉर्म के, के लिए किए जाएंगे, यहाँ पे, कहाँ पे, तो हमारे इस सेल के अंदर, अमीबा सेल के अंदर, तो इस ओ टू के यूज जो किए जाएंगे वो रेस्पिरेशन प्रोसेस को परफॉर्म करने के लिए किया जाएंगे। और जबकि कह सकते हैं कि इस सेल, अमीबा सेल के अंदर मतलब ओ टू का कंसंट्रेशन लेवल लो है, तो किसका कंसंट्रेशन लेवल ज़्यादा है, तो सी ओ टू का कंसंट्रेशन लेवल इस अमीबा सेल के अंदर ज़्यादा है। मैं जट कह सकते हैं कि यहाँ पे डिफ्यूजन आउट द सेल, तो डिफ्यूजन प्रोसेस होंगे कहाँ पे, सेल के बाहर में वहाँ, तो क्या होंगे, less C O two in water, मतलब वाटर में जो होंगे वह सी ओ टू का कंसंट्रेशन लेवल जो इस सेल के सराउंडिंग अराउंड जो है इस एरिया, तो यहाँ पे जो होंगे वो सी ओ टू का कंसंट्रेशन लेवल क्या होंगे, लेस होंगे, जबकि अंदर में क्या होंगे, मोर होंगे। तो हम कह सकते हैं कि O2 का और CO2 का जो डिफ्यूजन होंगे किसके अक्रॉस, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस, किसमें, अमीबा के में। मतलब कहेंगे कि हाँ यह डिफ्यूजन प्रोसेस के दौरान यह O2 और CO2 के कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को क्या करते हैं, परफॉर्म करने का काम करते हैं। Means that higher concentration level से यह कहाँ तक जाते हैं, तो लोअर कंसंट्रेशन लेवल तक जाते हैं। यहाँ पे हायर है, यहाँ पे लोअर है, मीन्स that फिर यहाँ हायर है, फिर यहाँ लोअर है। Means that higher concentration gradient to lower concentration gradient का क्या होते हैं, तो मूवमेंट होता है। किसके अक्रॉस होते हैं, तो इस सेल के अक्रॉस जो प्रोटेक्टिव लेयर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होते हैं उसके अक्रॉस होते हैं। किसका मूवमेंट होता है, किस किस चीज़ का मूवमेंट हो सकते हैं, तो यहाँ पे मूवमेंट मॉलिक्यूल्स के होंगे, गैसेस के होंगे, सब्सटेंसेस के होंगे, आयंस के होंगे। अब बात करेंगे इसमें ऑस्मोसिस जो हमारे प्रोसेस जो ऑब्जर्व किए जाते हैं वह हमारे डेली रूटीन लाइफ में भी यह ऑब्जर्व किए जाते हैं, डिफरेंट टाइप के फिनोमेना, डिफरेंट टाइप के फॉर्म्स को परफॉर्म कराने के दौरान। हम बात करेंगे तो ये ऑस्मोसिस जो इम्पोर्टेंट और सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं वह किसके लिए करते हैं, तो हमारे लाइफ प्रोसेसेस और लाइफ एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कराने के लिए करते हैं। मतलब कहेंगे कि यह ऑस्मोसिस जो हमारे लाइफ प्रोसेसेस के जो डिफरेंट स्टेप्स हैं और जो बॉडी के जो एक्टिविटीज़ हैं उन सभी के परफॉर्म कराने में यह इंपॉर्टेंट और वाइटल रोल प्ले करने का काम करते हैं, यह हमारा ऑस्मोसिस। हम कुछ एग्जाम्पल्स की बात जो करेंगे ऑस्मोसिस का, जिसमें हम कहेंगे कि अगर प्लांट्स का, तो प्लांट्स के जो रूट हेयर पार्ट्स होते हैं वो वाटर को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं सॉइल से। तो किसके कारण करते हैं, तो ऑस्मोसिस के कारण, क्योंकि सॉइल में हायर कंसंट्रेशन लेवल वाटर का, जबकि प्लांट के रूट पार्ट जो होते हैं रूट हेयर उसमें लो कंसंट्रेशन है वाटर का, तो ऑस्मोसिस जो होते हैं उसके द्वारा यह क्या करते हैं, तो वाटर को जो है सो गेन आउट करते हैं। साथ ही साथ कहेंगे तो यह टर्गिडिटी को भी मेंटेन करता है। टर्गिडिटी मतलब टर्गी, टर्गर प्रेशर, जिसके द्वारा यह क्या करते हैं, उस प्रेशर के द्वारा वाटर को जो है सो सॉइल से एब्जॉर्ब करके ड्रॉन करके खींचने का काम करते हैं और रूट से प्लांट के ईच एंड एवरी पार्ट्स के द्वारा ट्रांसपोर्टेशन प्रोसेस को और स्पेशल कंडक्शन टिश्यू को परफॉर्म कराने के दौरान यह क्या करते हैं, तो वाटर और मिनरल्स के ट्रांसपोर्टेशन कराने में कम्प्लीटली इन्वॉल्व होते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करेंगे यह ट्रांसपीरेशन प्रोसेस को भी अकर्स करने में यह इन्वॉल्व होता है ऑस्मोसिस। मतलब कहेंगे कि प्लांट का लीफ लैमिना जो होता है, प्लांट का लीफ पार्ट्स, उससे यह क्या काम करते हैं, तो वाटर्स को भी लॉसेस आउट करने का काम कराते हैं in the form of vapour के रूप में। यह जो है वाटर को गेन करने का और वेस्ट मटेरियल को रिमूव कराने का जो है वह काम करते हैं किसमें, तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो हैं उनके बॉडी से, वह किसके द्वारा, तो ऑस्मोसिस प्रोसेस के दौरान।